Hello students, ITI NCVT classes में आप सभी का स्वागत है। मैं रुपेश सिंह आज आप लोगों को काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन लेकर आया हूं और आप देख रहे होंगे कि यह लेटर 20 अप्रैल 2023 को पब्लिश हुआ है और इस लेटर में यह है कि जो आपकी एग्ज़ाम की डेट है, सेशनल की डेट है, कब आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा, कब आपके एग्ज़ाम होंगे, कब आपका सीबीटी एग्ज़ाम होगा, कब आपकी फ़ीस जमा होगी, मैंने कि सब ऑल इन्फॉर्मेशन यहाँ पर इस पीडीएफ में आपको मिलने वाली है। तो मैं आप चाहता हूँ कि आप लोग सीरियस होकर बैठ जाएं और इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें। तो आप देख पा रहे हो यहाँ पर कि आप देखेंगे कि जो आपकी एक्टिविटी स्टार्ट हो रही है, ये इस एक्टिविटी को देख पा रहे होंगे प्रोफाइल वेरिफिकेशन, यानी कि हर एक ट्रेनिंग का वेरिफिकेशन होता है प्रोफाइल का। यह कैसे होता है, यह तरीका मैं आप लोगों को बताऊंगा कि हर एक बच्चे को अपना प्रोफाइल वेरिफिकेशन करना होता है, जो कि यह स्टार्ट होगा एक मई से पंद्रह मई तक, यानी पंद्रह दिन तक आपको ट्रेनिंग वेरिफिकेशन करना है। ये इसका मतलब यह है ट्रेनिंग वेरिफिकेशन कैसे करना है, इसका वीडियो में लिंक में दे दूंगा और आप लोग अपना ट्रेनिंग वेरिफिकेशन करेंगे। अभी ट्रेनिंग वेरिफिकेशन होता क्या है, अब होता यह है कि आप अपनी जो भी प्रोफाइल है, आपकी जो भी फादर नेम, मदर नेम, आपका खुद का नाम, डेट ऑफ बर्थ, आपकी फ़ोटो, ये सभी वेरिफिकेशन में आप लोगों का सही पाया जाना चाहिए। यदि सही है उसी प्रकार से ही आपका रिजल्ट जनरेट होगा। तो इस बात का गौर करिएगा कि आप जो भी इंफॉर्मेशन आपने एडमिशन के टाइम करी थी, ये थोड़ा सा भी चेंजमेंट करना है तो यहाँ ट्रेनिंग वेरिफिकेशन में ग्रीवांस शो करके आप लोग इसको सही कर सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं। रिजोल्यूशन ऑफ प्रोफाइल ग्रीवांस, जो भी दिक्कतें आएंगी, जिन जिन बच्चों को दिक्कतें आएंगी वह एक तारीख से बीस तारीख के बीच में ही सॉर्ट आउट करनी है। वह नोडल ITI स्टेट के के अंडर गाइडेंस में ही काम होगा। अब इसके बाद आता है अटेंडेंस और फीस। ये आपके 29 मई से 10 जून तक यह काम चलेगा और इसके दौरान ही आपके सेशनल मार्क, आपके असेसमेंट, आपके अटेंडेंस, यह सभी चीज़ यहाँ फिल की जाएगी। तो जिन छात्रों के अटेंडेंस कम है वो जल्दी से अपनी अच्छी अटेंडेंस बना लें, तभी आपको अच्छे सेशनल मार्क्स दिए जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। फीस सबमिशन, जो फीस सबमिशन है एक तारीख से एक जून से 10 जून के बीच में फीस सबमिशन होना है। सीबीटी का फीस जमा होगी, प्रैक्टिकल की फीस जमा होगी, ये सभी फीस 10 जून के पहले ही पहले जमा हो जाएगी। चलिए ठीक है, अब बात करते हैं प्रैक्टिकल की। प्रैक्टिकल की जो एग्ज़ाम की मैपिंग है ये डेट इससे स्टार्ट हो जाएगा। फाइनली जो आपके एडमिट कार्ड है 26 जून से 7 जुलाई के बीच में आपके प्रैक्टिकल के एडमिट कार्ड डाउनलोड होंगे और जो आपके प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होंगे वह 3 तारीख से 7 तारीख के बीच, यानी 3 जुलाई से सात जुलाई के बीच में होंगे। अब आगे बढ़ते हैं, यानी प्रैक्टिकल हो गया, सेशनल भी आपका हो गया। अब सीबीटी एग्जाम के बारे में बात करते हैं तो सीबीटी एग्जाम के जो एग्ज़ाम 10 जुलाई से 4 अगस्त तक के आपके बीच में किसी दिन भी आपका एग्ज़ाम हो सकता है। देखिए होता ये है कि किसी कॉलेज का किसी दिन, किसी कॉलेज किसी दिन, किसी कॉलेज किसी दिन होता है। तो सीबीटी जो एग्ज़ाम है वो मैपिंग होने के बाद में आपके जो एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएंगे 28 तारीख से, 28 जून से आपके जनरेट हो जाएंगे। उसके बाद रिजल्ट का जो डिक्लेरेशन होगा उन्नीस, 19 अगस्त को आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा। फिर आपके 17 सितंबर को आपका कन्वोकेशन डे मनाया जाएगा। जो भी अच्छे छात्र होंगे उन लोगों को पुरस्कार दिया जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के तहत आप लोग को काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी और मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग इस वीडियो को शेयर करेंगे। तो ये इन्फॉर्मेशन आज के दिन 20 अप्रैल को आई है, तो इस वीडियो को आप लोग शेयर करें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।